अश्वक्रांते रथक्रांते विष्णु क्रांते वसुंधरे उदधृतापि धरोहेन कृष्णेन शतबाहुना। मृतिके हर मे पापम यन्मया पूर्व संचितम त्वया हतेन पापेन गच्छामि परमां गतिम। राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, आज मैं आपके लिए लाई हूँ निर्जला एकादशी की पूर्ण puja vidhi व शुभ मुहूर्त। निर्जला एकादशी का व्रत कैसे करें? बंधुओं, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक subscribe नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोज की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, निर्जला एकादशी का व्रत 2 जून 2020 मंगलवार को है। बंधुओं, निर्जला एकादशी का व्रत करने से मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। जो साल भर की एकादशियों के व्रत नहीं कर सकते उन्हें ज्येष्ठ मास में आने वाली शुक्ल पक्ष की निर्जला एकादशी व्रत जरूर करना चाहिए। बंधुओं, निर्जला एकादशी का व्रत द्वादशी को सूर्य देव के उदय होने पर ही जल ग्रहण करके खोलना चाहिए। जिन्होंने निर्जल व्रत किया है अर्थात बिना जल ग्रहण किए व्रत किया है, बंधुओं, जल में तुलसी दल जरूर डालें। निर्जला एकादशी भगवान श्री हरि विष्णु को अति प्रिय है। इस व्रत के पुण्य प्रताप से व्रती की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। साथ ही व्रत करने वाले मनुष्य की मृत्यु के उपरांत मोक्ष की प्राप्ति होती है। बंधुओं, निर्जला एकादशी व्रत को सुबह जल्दी उठें और गंगा जल मिलाकर फिर स्नान करें। इसके बाद भगवान श्री हरि के सामने खड़े होकर संकल्प लें कि हे भगवान श्री हरि, मैं आपके निमित्त निर्जला एकादशी का व्रत कर रहा हूँ या कर रही हूँ। बंधुओं, संकल्प लेने से व्रत जरूर पूर्ण होता है। यदि आप में व्रत करने की शक्ति नहीं है तो भी भगवान श्री हरि आपको व्रत पूर्ण करने की समर्था प्रदान करते हैं।
बंधुओं, गंगा दशहरे के दिन से ही तामसी भोजन का त्याग करते, साथ ही लहसुन प्याज मुक्त भोजन ग्रहण करें। अर्थात दसवीं के दिन प्याज लहसुन का इस्तेमाल ना करें। रात को भूमि पर शयन करें। बंधुओं, एकादशी पर जब आपने संकल्प ले लिया, उसके बाद भगवान श्री हरि को स्नान करवाएं। स्नान करवाने के बाद उन्हें पीले रंग के वस्त्र पहनाएं और चंदन से तिलक करें। फिर भगवान श्री हरि को पीले पुष्प अर्पित करें और फिर उन्हें तुलसी दल जरूर अर्पित करें। साथ ही भगवान को निर्जला एकादशी पर आम, तरबूज, खरबूजा, गर्मी में आने वाले फल अर्पित करें। बंधुओं, इसके बाद भगवान श्री हरि की कथा जो कि निर्जला एकादशी पर सुनी जाती है, उसे सुने। सुनने के बाद आरती करें और पूरा दिन भगवान श्री हरि के मंत्र, जो भी मंत्र आपको पसंद है अर्थात आप करते हैं, वही मंत्र भगवान श्री हरि का पूरा दिन अपनी जिह्वा पर रखें। बंधुओं, आज के दिन श्री विष्णु महापुराण की कथा सुने, श्रीमद् भागवत गीता सुने और भगवान श्री हरि के मंत्रों से जाप करते रहें। बंधुओं, रात को आपने सोना नहीं, भगवान श्री हरि के निमित्त घी के दीपक का दान करना है। अर्थात घर के मंदिर में सारी रात दीपक जगाएं और रात्रि जागरण करें, भगवान विष्णु के भजन गाते रहें। बंधुओं, ऐसा करने से आपके जन्म जन्म के पाप कट जाएंगे, साथ ही आपकी हर इच्छा पूरी होगी। बंधुओं, अब मैं आपको निर्जला एकादशी की कथा भी सुना रही हूँ। अधिक मात्रा में सतत भोजन करते रहना भीमसेन की एक बहुत बड़ी कमी थी। एक दिन भीमसेन ने व्यास जी से पूछा, हे पितामह, माता कुंती, भ्राता युधिष्ठिर, अर्जुन, नकुल, सहदेव और द्रौपदी आदि सभी एकादशियों का व्रत करते हैं और मुझे भी अनाज खाने को मना करते हैं, परंतु मैं उनसे कहता हूँ कि भाई, भक्ति पूर्वक भगवान की पूजा आदि तो मैं कर सकता हूँ, दान भी दे सकता हूँ, परंतु भोजन के बिना नहीं रह सकता। इसके उत्तर में व्यास जी ने कहा, हे पांडुपुत्र भीमसेन, यदि तुम नरक को बुरा और स्वर्ग को अच्छा समझते हो तो प्रत्येक मास की दोनों एकादशियों को अन्न मत खाया करो। तब भीमसेन ने कहा, हे पितामह, मैं तो पहले ही कह चुका हूँ कि मैं भोजन के बिना नहीं रह सकता। यदि वर्ष भर में कोई एक ही व्रत हो तो मैं रख सकता हूँ। मेरे पेट में वृक नामक अग्नि है, मैं अन्न के भोजन बिना पूरा उपवास तो क्या एक समय भी भोजन किए बिना नहीं रह सकता। आप मुझको कोई ऐसा व्रत बताएं जो वर्ष भर में केवल एक बार ही करना पड़े और मुझको स्वर्ग की प्राप्ति हो जाए। श्री व्यास जी ने कहा, हे पुत्र, बड़े बड़े ऋषियों ने अनेक शास्त्र बनाए हैं जिनमें वर्णित उपायों के द्वारा थोड़े परिश्रम से ही स्वर्ग की प्राप्ति हो सकती है, परंतु उन शास्त्रों में भी दोनों पक्षों की एकादशियों के व्रतों को मुक्ति के लिए सबसे श्रेष्ठ लिखा गया है। श्री व्यास जी के वचन सुनकर भीमसेन नरक में जाने के भय से भयभीत हो गए और कंपायमान होकर बोले, अब क्या करूं? एक मास में दो व्रत तो मैं नहीं कर सकता। हो हाँ, वर्ष में एक व्रत करने का प्रयत्न अवश्य कर सकता हूँ। एक दिन व्रत करने से मेरी मुक्ति हो जाए, यदि ऐसा कोई व्रत हो तो कहिए। यह बात सुनकर व्यास जी कहने लगे, वृष और मिथुन संक्रांति के बीच जेठ मास के शुक्ल पक्ष जो एकादशी आती है, उस एकादशी का व्रत करो। इस एकादशी के व्रत में स्नान आचमन के सिवा जल वर्जित है। आचमन में छह माह से जल से अधिक नहीं होना चाहिए, अन्यथा वह मद्यपान से सदृश हो जाता है। इस दिन भोजन नहीं करना चाहिए, क्योंकि भोजन करने से व्रत नष्ट हो जाता है। इस एकादशी के दिन सूर्योदय से लेकर द्वादशी को सूर्योदय तक जल ग्रहण ना करने से समस्त एकादशियों के व्रतों का फल प्राप्त होता है। द्वादशी को सूर्योदय से पहले उठकर स्नान आदि करके ब्राह्मणों को दान आदि देना चाहिए। इसके पश्चात भूखे और सत्पात्र ब्राह्मण को भोजन कराकर फिर आप भी भोजन कर लेना चाहिए। इसका फल एक वर्ष की संपूर्ण एकादशियों के फल के बराबर है। व्यास जी कहने लगे, हे भीमसेन, यह मुझको स्वयं भगवान ने बताया है। इस एकादशी का पुण्य समस्त तीर्थों और दानों से भी अधिक है। केवल एक दिन निर्जल रहने से मनुष्य के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। जो मनुष्य निर्जला एकादशी का व्रत करते हैं उनको मृत्यु के समय यमदूत आकर नहीं घेरते, वरन भगवान के पार्षद उसको पुष्पक विमान में बैठाकर स्वर्ग को ले जाते हैं। अतः संसार में सबसे श्रेष्ठ व्रत निर्जला एकादशी का व्रत है।
इसलिए यत्न के साथ इस व्रत को अवश्य करना चाहिए। इस दिन ओम नमो नारायणाय या फिर भगवान विष्णु को प्रिय जो भी मंत्र आपको अच्छा लगे वही जपते रहना चाहिए। गौ का दान भी करना चाहिए। व्यास जी की आज्ञा अनुसार भीमसेन ने इस व्रत को किया, इसलिए इस एकादशी को भीमसेनी या पांडव एकादशी भी कहते हैं। निर्जला व्रत रखने वाले प्रातः काल भगवान का पूजन करके प्रार्थना करें, हे भगवान, आज मैं श्रद्धा पूर्वक निर्जला व्रत रखकर दूसरे दिन भोजन करूंगा, अतः आपकी कृपा से मेरे सब पाप नष्ट हो जाएं। इस दिन जल से भरा हुआ एक घड़ा वस्त्र से ढककर स्वर्ण सहित दान करना चाहिए। जो मनुष्य इस व्रत को करते हैं उनको करोड़ पल सोने के दान का फल मिलता है। जो इस दिन यज्ञ आदि करते हैं उसका फल तो वर्णन ही नहीं किया जा सकता। जो मनुष्य इस दिन अन्न खाते हैं वे चंडाल के समान हैं, वे अंत में नरक में जाते हैं। जिन्होंने निर्जला एकादशी का व्रत किया है वे चाहे ब्रह्म हत्यारे हों अथवा गुरु के साथ द्वेष करने वाले हों, फिर भी इस व्रत के प्रभाव से स्वर्ग में जाते हैं। हे भीमसेन, जो पुरुष या स्त्री श्रद्धा पूर्वक इस व्रत को करते हैं उनको निम्नलिखित कर्म करने चाहिए। प्रथम भगवान का पूजन, गोदान, ब्राह्मणों को मिष्ठान व दक्षिणा देनी चाहिए। जल से भरे कलश का दान अवश्य करना चाहिए। निर्जला के दिन अन्न, वस्त्र, पात्र, उपानह अर्थात जूती आदि का भी दान करना चाहिए। जो मनुष्य भक्ति पूर्वक इस कथा को पढ़ते या सुनते हैं उनको निश्चय ही स्वर्ग की प्राप्ति होती है। बोलो विष्णु भगवान की जय, लक्ष्मी माता की जय। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।